तेईस नंबर में देखो, तेईस नंबर में है टेन टेन डिग्री, फिर टेन पंद्रह डिग्री, टेन पचहत्तर डिग्री और टेन अस्सी डिग्री। इसका हमें मान निकालना है। इसका मान हो जाएगा एक, टेन अस्सी और टेन टेन, टेन पचहत्तर, टेन पंद्रह, ये कट जाएगा। कैसे कटेगा देखो, टेन दस को हम लोग कोट अस्सी बोलेंगे, क्योंकि ये दस और ये अस्सी नब्बे हो जाता है। यानी कि हम लोग बोलेंगे टेन दस को हम लोग लिख सकते हैं टेन नब्बे घटा अस्सी बोलेंगे। इस टेन टेन को, ये जो दस है, इस दस को हम लोग नब्बे घटा अस्सी लिख सकते हैं। नब्बे में से अस्सी चला गया, दस बचा, ठीक है। और ये क्या होता है, टेन नब्बे घटा थीटा क्या होता है, कोट थीटा। थीटा मेरा अस्सी है तो अस्सी, यानी कि टेन टेन के जगह कोट टेन लिखेंगे। और इस यहाँ देखो टेन पंद्रह और टेन पचहत्तर, यहाँ पचहत्तर है और यहाँ पंद्रह है, पचहत्तर और पंद्रह क्या होता है, नब्बे होता है। यानी कि हम लोग टेन पंद्रह को <clears throat> कोट पचहत्तर बोल सकते हैं, ठीक है, बोल सकते हैं। जब बोल सकते हैं, अब देखो ध्यान दो, इस कोट को हम लोग एक बटा टेन बोलते हैं। ठीक उसी तरह से इस कोट को हम लोग एक बटा टेन बोलेंगे, ठीक है। और ये टेन पचहत्तर है तो टेन पचहत्तर रहने दो। उसके बाद ये कोट अस्सी, टेन अस्सी है तो टेन अस्सी ही रहने दो। अब देखो ये टेन अस्सी गुना में हो रहा है और ये भाग में हो रहा है, ये गुना में है और ये भाग में है, तो क्या हो जाएगा, कट के पूरा का मान एक हो गया, ठीक है। तो तेईस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।